दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे मंथन कार्यक्रम में। आज की कहानी का शीर्षक है, हीरो मत कहिए, मैं बस जीना चाहता हूँ। जेम्स शॉ जूनियर के बारे में। हादसे सिर्फ सबक नहीं देते, बल्कि अक्सर वे हमेशा असली नायकों से भी मिलाते हैं। एक ऐसे ही हीरो से अमेरिकी समाज दो साल पहले मिला। उस वक्त यह नौजवान उनतीस साल का था। प्रेम, जिंदा दिली और दिलेरी से भरपूर। अपने शहर नैशविल को टूटकर चाहने वाला बचपन से उसकी यही आदत रही कि बिखरी हुई चीज़ों को करीने से सजाया जाए, मगर ज़िंदगी इस आदत का ऐसा भयानक इम्तिहान लेगी, यह तो उसने सोचा भी नहीं था। यह 22 अप्रैल 2018 की भोर की बात है। पेशे से electric engineer James junior Shaw अपने करीबी दोस्त के साथ वेफ हाउस में पहुँचे थे। वहाँ
बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं थी।
यह देख दोनों ने कुछ राहत की सांस ली, क्योंकि इसके पहले रेस्टोरेंट खचाखच भरा मिला था। जेम्स और उसके दोस्त अभी अपनी सीट पर बैठे ही थे कि एक जोरदार आवाज़ आई। उन्हें लगा कि शायद रसोइया ने किसी गुस्से से बर्तन को पटका है, पर अगले ही पल एक और तेज आवाज़ के साथ रेस्टोरेंट के सामने शीशा टूटकर बिखर गया। जेम्स और उसके दोस्त की निगाह रेस्टोरेंट के मेन गेट पर पड़ी। एक नौजवान ढेर हो चुका था। वे दोनों समझ गए कि यह हमला है। हमलावर ए आर फिफ्टीन राइफल से चारों तरफ गोलियाँ बरसाने लगा। बदहवास लोग चीखते चिल्लाते इधर उधर भाग रहे थे। जेम्स ने उछलकर काउंटर के पीछे छिपने की कोशिश की, मगर वहाँ उनका बचना नामुमकिन था। कुछ लोगों की जख्मी और ढेर करने के बाद हमलावर काउंटर की तरफ बढ़ने लगा। जेम्स ने एक लंबी छलांग मारी और पूरी तेजी के साथ वह शौचालय की तरफ भागने लगा। इस बीच एक गोली उसके दाहिने हाथ को जख्मी कर गई थी। जेम्स को लगा अब चंद लम्हे रह गए हैं। मौत जब सामने हो तो जीने की चाहत और जोर मारती है। जेम्स ने सोचा, अब मरने ही वाला हूँ तो फिर जीने की एक आखिरी कोशिश क्यों न कर लूँ। उन्होंने रेस्टोरेंट में बच्चों को भी देखा था। उन सब का चेहरा जब जेम्स की आँखों के आगे घूम गया। हाथ में भारी दर्द उठ रहा था, मगर उसे बर्दाश्त करना था ताकि हमलावर को उसकी जगह का पता न चले। जेम्स ने खुद को शांत किया और खिड़की के पीछे हत्यारे पर अपनी नज़र टिकाई रखी। जेम्स अब तक समझ चुके थे कि हत्यारा अकेला है, लेकिन उन्हें नहीं मालूम था कि उसके पास कौन-कौन से हथियार हैं। अचानक गोलियों की आवाज़ आनी बंद हो गई। जेम्स ने साहस बटोर कर खिड़की से बाहर झांका। हमलावर उस वक्त राइफल नीचे रख कारतूस लोड कर रहा था। यही मौका था फैसले के लिए। जेम्स के पास मिनट नहीं, कुछ सेकंड थे। बगैर कोई वक्त गवाए जेम्स ने राइफल पर झपट्टा मारा। इतनी सारी गोलियाँ उगलकर बैरल आग हो चुकी थी।
मगर जेम्स ने पूरी मजबूती से उसे पकड़ लिया था। हाथ चल रहे थे, मगर उन्होंने राइफल को हमलावर से छीनकर काउंटर की तरफ़ उछला और हमलावर को पूरी ताकत के साथ बाहर की तरफ़ धक्का दिया। हमलावर उस वक्त वहाँ से भाग निकला, लेकिन चंद घंटों के भीतर पुलिस ने उसे दबोच लिया। जेम्स की सूझबूझ और साहस ने कई बेगुनाह लोगों की जान बचा दी थी, पर अपनी आँखों के सामने चार निर्दोष युवकों की मौत ने उन्हें बेहद मर्माहत किया। चारों मृतक 20 से 29 साल के थे। लोगों की निगाह में जेम्स का यह नायकत्व कितना बड़ा था, इसका अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इस वारदात में मारे गए नौजवानों के परिवार के मदद के लिए उन्होंने अगले ही दिन गो फंड मी अभियान की शुरुआत की और महज एक महीने के भीतर ही इसमें लगभग दो करोड़ रुपए आ गए और इसकी ज़्यादातर राशि उन्होंने चारों मृतक के परिवारों में बांट।
हादसे के बाद अब लगभग रोज ही जेम्स की आँखों के आगे वह पूरा मंजर जिंदा हो आता था। इससे उबरने के लिए उन्होंने मनोवैज्ञानिकों के साथ साथ अपनी नन्ही बच्ची के करीब ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताया। जेम्स की बहादुरी को सलाम करते हुए उनके देश के हज़ारों लोगों ने उनकी बेटी और उनके लिए डेढ़ करोड़ रुपए से अधिक राशि जमा की। अगस्त 2018 में जेम्स ने अमेरिका की कुख्यात बंदूक हिंसा के खिलाफ एक मुहिम शुरू की। अब वह एक सेलिब्रिटी बन चुके हैं। उन्हें कई टीवी कार्यक्रमों में बुलाया जा चुका है। अनेक विश्वविद्यालयों और संस्थानों ने उन्हें सम्मानित किया। लगभग सात लाख आबादी वाले नैशविल शहर के मेयर ने जेम्स को सम्मानित करते हुए कहा, आप सच्चे हीरो हैं। इनके जवाब में अपनी पूरी विनम्रता के साथ जेम्स शॉ जूनियर ने सिर्फ़ इतना कहा, मुझे हीरो मत कहिए, मैं बस जीना चाहता हूँ। मैंने जो किया वह हर एक आम नागरिक को करना चाहिए। नौजवानों के एक हुजूम को संबोधित करते हुए उनके शब्द थे, अपनी ज़िंदगी में जब भी कोई ऐसा पल आए तो सबसे पहले अपने भीतर से लड़िए, आप ज़रूर जीतेंगे।
धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको ये पसंद आया होगा। हमारी कहानी का ये सिलसिला ऐसे ही जारी रहेगा। फिर मिलूँगी आपसे अपनी नई कहानियों के साथ।